हेलो स्टुडेंट्स क्लास एट्थ में हम फॉर्थ चेप्टर कर रहे थे मैथ का जिसका नाम था प्रायोगिक जामिती अब क्योंकि हमारे पास स्कूल में इंग्लिश मीडियम का भी एक बच्चा एंरोल हो चुका है तो इसलिए हम इसको इंग्लिश मीडियम में भी साथ साथ करेंगे तो चेप्टर का नाम है प्रैक्टिकल जिमेट्री तो हम इसकी एक्सरसाइज 4.1 कर चुके हैं और उसमें हमने देखा था कि जब आपके पास फोर साइट्स और एक डाइगनल यानि कि चार बुजाएं और एक विकर्ण दिया हो तो कैसे आप कंस्ट्रक्शन करते हैं रजना करते हैं चत्रबुज की क्वाट्रिलेट्र की अब यहां पर हमारे पास जो आएंगे इस नेक्स्ट एक्सरसाइज में वह है यह अल्रेडी हो चुकी हमारी तो जिसने अभी तक यह नहीं किया है 4.1 एक्सरसाइज का वह पिछली वीडियो इसी में मैं आपको ऊपर कॉर्णर में लिंक दे दूँगा वहां से आप क्लिक करके पिछली वीडियो देख सकते हैं और उसके बाद फिर आपने नेक्स एक्सरसाइज पर आना है तो नेक्स एक्सरसाइज में अभी जो हम यहां पर कड़ने वाले questions उसमें हमें two diagonals दी होंगी diagonals यानि की विकार्ड quadrilेटर के और साथ में three sides तीन भुजाएं दी होंगी तो इस तरह का quadrilेटर लो चत्रवुज हो तो हम उसकी रचना कैसे करते हैं construction कैसे करते हैं वह हमने आप पर देखना है तो इसको कड़ने के लिए हम एक example लेते हैं तो आपकी बुक में example number two है उसे हम अभी यहां पर करके देखेंगे तो example two में जो हमारे पास यहां बोला हुआ है उसमें बोला है यहां क्या क्या है यहां बोला है बी-सी 4.5 cm है बी-सी 4.5 cm है एड इस 5.5 cm कि उसके बाद सीडी 5 cm और एक डाइगनल दिये विकर्ण एसी वह है 5.5 cm मैंने पूरा question नहीं लिखा है आपके सामने तो आपकी book में यह question है example number two है आपकी यह 4.2 exercise से पहले वहां पर आप इस question को देख सकते हैं तो एक quadrilateral चादरबुज ए बी-सी-ड बनाना है उसमें यह 3 sides दी हुई है BC 4.5 AD 5.5 cm CD 5 cm और यह जो है एक diagonal है AC विकर्ण वह 5.5 cm है और इसके बाद दूसरा विकर्ण एक और दिया हुआ है यहाँ पर BD वो है 7 cm तो यह हो गई हमारी 3 sides और यह है टू डाइगनल्स दो विकर्ण तो तीन भुजाएं और दो विकर्ण आपको दिया है तो यह किस टाइप का question है इससे कोई फरक नहीं पड़ता है में है कि आप जो आपको given values हैं जो दी हुई है उनसे आप एक rough figure बना सकें तो figure बनाते हैं इसकी हम पहले quarter letter ABCD तो pen से ही आप अपनी notebook में भी एक rough ABCD इस तरह से बना लेंगे अब इसमें जो जो आपको given है दी हुई है चीजें वो यहाँ पर रखनी है BC 4.5 cm तो BC आपको यहाँ नजर आ रहा है यह है 4.5 cm उसके बाद है AD 5.5 cm तो AD यह है 5.5 cm CD 5 cm यह है CD यहाँ पर 5 cm इसके बाद AC अब AC कहा है AC हुआ यह diagonal हम इसे ही कहते है आप opposite vertices को मिलाने वाले line segment को तो सम्मुक्च जो हमारे पास यह shears होते हैं आमने सामने के उनको मिलाने वाला जो रेखा sides और यह दो डाइगनल्स आपको दिये हुए तो यहां से इसको देखते हुए हम यहां आप construction करेंगे construction करने के लिए हम scale का यूज करेंगे pencil और परकार का यूज करेंगे compasses तो सबसे पहले जो चीज आपको given है वहीं से शुरुआत करनी होती है अब यह आपको A यह भी नहीं दी है यहां पर कितनी length है तो यहां से शुरुआत नहीं करने आपने तो आप इसके अलावा बाकी हमारे पास 5 साइड है उन में से कोई भी यह 3 साइड यह 2 डाइगनल्स कहीं से भी आप शुरुआत कर सकते हैं कहीं से भी शुरुआत करेंगे तो यह बनेगा आपके उपर है कि आपने कहां से शुरुआत करनी है तो अभी हम फिलाल इस डाइगनल से शुरुआत कर लेते हैं 5.5 सेंटीमीटर एसी तो मैंने यह स्केर रखा यहां बीच में एक 0 पर पॉइंट लगा रहा हूं और एक 5.5 पर 5 यह है उससे आगे 0.5 यहां तक होता है यह 5.5 सेंटीमीटर हो गया तो इसको हम यहां पर जॉइन कर लेते हैं यह है A, C और इसकी लेंद्ध हो गई है 5.5 सेंटीमीटर तो हमारे पास दो पॉइंट तो अल्रेडी आ चुके हैं अब हमें सिर्फ दो पॉइंट सो डूनने हैं B और D तो सबसे पहले D देख लेते हैं कहां पर हैं तो D जो है इसका A और C से डिस्टेंस हमें पता है A से क्य तो A से यह 5.5 सेंटीमीटर पर है और C से 5 सेंटीमीटर पर है तो A से 5.5 सेंटीमीटर नापकर हार रगाएंगे चाप्त और C से 5 सेंटीमीटर तो इसके लिए आपने डारेक्ट स्केल पर नहीं नापना है इस तरह से क्योंकि उसमें गलती होने के चांस रहते हैं साइड में आपने पॉइंट्स लगाना है एक जीरो पर यह ए से डिस्टेंस देख रहे हैं हो गया यहां भी हम इसको नाप सकते हैं अब ए से यह 5.5 सेंटीमेटर दिस्टेंस था तो ए पर हम परकार रखेंगे और एक आप लगाएंगे कि हमें पता नहीं है कि साइड यह जाकर दूसरी साइड से दूसरे आप को कट करेगा तो इसको आप लंबा भी लगा सकते हैं है इस तक हम नगिए हई ज्यस्ट किया और हम थो रखे यह अग लगा दिया चाप लगा लगा हम देख रहे हैं यह ढूसरों छाब आप यह पर एक दूसरे को murders वह कर रहे हैं काट रहे हैं दूनों आक्स यह पैंट हमारा ड है तो यहां पर हम देक देते हैं और इसको जॉइन कर लेते हैं, A से D, और इसी तरह से C से D, अब हमारे पास point B रहा डूनने के लिए, तो B का डिस्टेंस कहां कहां से दिया है, C से दिया है आपको, 4.5 cm, और B का D से दिया हुए 7 cm, तो यही दो आक्स लगाने हैं आपको, तो 4.5 cm लेते हैं, यह हो गया 4.5 cm, इसको हम पासिस मुल लेते हैं, परकार में, यह हमारे पास आ गया है, अब हमें यह जो B है 4.5 cm, C से था, तो C से हमें आक लगाना है, लेकिन किस साइड, इस साइड या इस साइड, वह आपको ध्यान रखना है, कि D, A, C के एक साइड है, और B, अपोसिट साइड है, दोनों अलग-अलग साइड है, D इस तरफ है, B इस तरफ है, तो D हमारा उपर आया, तो B नीचे आया, तो नीचे की साइड आपने आर्क लगाना है, इस तरह से, यह हमारा 4.5 cm का आर्क हो गया, C से, अब B का दूसरा डिस्टेंस D से है 7, तो 7 cm हम नाप लेते हैं, यह है 7, तो इतना हम इसको खोलेंगे, और यह D से डिस्टेंस है, तो D से हम 7 cm का आर्क लगाएंगे, इस तरह से, अब यह पहले वाले आर्क को काट नहीं रहा है, इसका मतलब हमें इसको आगी थोड़ा सा और बढ़ाना पड़ेगा, 4.5 cm जो हमने ना पता, वहीं पर रखे इसको दुबारा एड़्जस्ट करेंगे, हम अपनी कमपास इसको C पर रखेंगे, और इसको आगे बढ़ा लेंगे, तो अब यह जो पॉइंट आया है, यह हमारा B है, तो B से A को भी जोइन कर लेंगे, और B से C को भी जोइन कर लेंगे, तो इस तरह से हमारा, यह तैयार हो गया, इसमें B, D आपको डिस्टेंस यह भी दिया था, तो इसको भी आप जोइन कर सकते हैं, तो सभी की मेजरमेंट लिख लेते हैं, अब हम, A, B हमें नहीं पता, B, C, 4.5 cm, यह, C, D, 5, C, D, 5 cm, A, D, 5.5 cm, उसके बाद, A, C, 5.5 cm, यह वाला, और साथ में B, D, यह है, B, D, यह 7 cm, यह आपका quarter later इस तरह से त्यार हो गया है, तो सेम इसी तरीके से आपने बाकी questions भी करने हैं, आपको जो given नहीं है, उससे शुरुआत नहीं कर सकते हैं, तो जो भी आपके पास sides या diagonal से हैं, उनमें से किसी एक से शुरुआत करनी है, diagonal से शुरुआत करते हैं, तो अच्छा रहता है, diagonal आपने बनाई, उसके एक side, एक point मिलेगा, दूसरी side, दूसरा point मिलेगा, तो इस तरीके से आप यह construction कर सकते हैं, जो भी given values हैं, उनको measure करते हुए, args लगाते जाएं, चाप, और जहां-चहां वो काटते जाएं, वहां पर आप join करते जाएं, आपका quadrilator तयार हो जाएगा, तो अब आपके पास जो आपकी books हैं, उसमें आपने exercise 4.2 करने हैं, और इस exercise 4.2 में आपके पास यहाँ पर तीन ही questions हैं, question number 1 के 3 parts हैं, 1, 2 और 3, तो यह तीनों parts आपने इसी तरीके से करने हैं, और उनकी photo आपने upload करने हैं, WhatsApp पर, तो next exercise के साथ next part में मिलेंगे, तब तक आप इनको करिए, और जो question समझ में ना आए, उसके लिए आप WhatsApp पर पूछ सकते हैं, Thank you.